नमस्ते दोस्तों, मैं anuradha tripathi आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने चैनल में जिसका नाम है ansh gyan. दोस्तों, आज हम बात करेंगे सोमवार के व्रत के उद्यापन के बारे में। सोमवार का व्रत bholenath को समर्पित है। सोमवार का व्रत कुछ लोग सावन महीने में करते हैं, कुछ लोग 16 सोमवार व्रत करते हैं और कुछ लोग साप्ताहिक सोमवार का व्रत करते हैं। दोस्तों, आप किसी भी प्रकार का सोमवार का व्रत करते हो, परंतु व्रत के पूरा होने पर उस व्रत का उद्यापन अवश्य करना चाहिए। दोस्तों, कोई भी व्रत हो, बिना उद्यापन के उस व्रत का संपूर्ण फल प्राप्त नहीं होता, इसलिए आपको व्रत का उद्यापन अवश्य करना चाहिए। सोमवार के व्रत का उद्यापन कैसे करते हैं ये आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। दोस्तों, भगवान शंकर के सहस्र नाम है। कुछ लोग इन्हें शंकर, कुछ bholenath, कुछ लोग शिव आदि नामों से पुकारते हैं। सोमवार का दिन भगवान शंकर को समर्पित है। सोमवार का व्रत करने से कुंवारी कन्याओं को मनचाहा पति मिलता है, शत्रुओं से मुक्ति मिलती है और सभी दुखों का निवारण होता है। ऐसा कहा जाता है कि जो भी इंसान सच्चे मन से सोमवार का व्रत रहता है उसकी सारी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। पर दोस्तों, किसी भी व्रत का पूर्ण फल तभी प्राप्त होता है जब उसका विधि पूर्वक उद्यापन किया जाए। जितना जरूरी किसी भी व्रत का विधि पूर्वक पालन करना होता है, उतना ही जरूरी उसका विधि पूर्वक उद्यापन भी करना होता है। सोमवार के व्रत का उद्यापन कैसे करते हैं ये आज मैं आपको इस वीडियो में आगे बताऊंगी। पर आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आपकी सारी समस्याओं का हल हमारे वीडियोज के माध्यम से मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, किसी भी व्रत का समय पूरा होने के बाद भगवान के स्मरण के साथ जो अंतिम पूजा की जाती है वही उस व्रत का उद्यापन कहलाता है। तो दोस्तों, आपको भी उद्यापन वाले दिन भगवान शंकर की विधि विधान से पूजा करनी है। शिव की विधिवत पूजा कैसे की जाती है, आइए जानते हैं। दोस्तों, उद्यापन वाले दिन स्नान आदि से निवृत्त होकर सफ़ेद रंग का वस्त्र धारण करें और सफ़ेद वस्त्र में ही पूजा करें। एक बात मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि सफ़ेद वस्त्र पुरुषों के लिए होते हैं, महिलाएं लाल या हरे रंग का वस्त्र धारण कर सकती हैं। दोस्तों, वैसे तो किसी भी व्रत का उद्यापन कराने के लिए लोग किसी पंडित को घर पर बुलाते हैं, परंतु यदि आप पंडित को नहीं बुलाना चाहते हैं या किसी कारणवश नहीं बुला पा रहे हैं और खुद से ही उद्यापन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। आइए आपको विधि बताती हूँ। इसके लिए पूजा कक्ष में एक चौकी स्थापित करें। इस चौकी को केले के पत्तों और फूलों से अच्छी तरह से सजाएं। अब इस पर कपड़ा बिछाकर भगवान शंकर, माँ पार्वती, श्री गणेश और कुमार कार्तिकेय की प्रतिमा स्थापित करें। अगर आपके पास shivling है तो स्थापित करें। इसके बाद गणेश पूजन से पूजा शुरू करें। सबसे पहले गणेश जी की पूजा करें। पूजा में गणेश जी को दूब और लौंग, इलायची का पान का बीड़ा जरूर अर्पित करें।
पूजा शुरू करें। सबसे पहले गंगा जल छिड़कें, फिर पंचामृत से bholenath को स्नान कराएं। दोस्तों, यदि पंचामृत से स्नान नहीं करा सकते हैं तो स्पर्श कराएं, फिर bholenath को जल से स्नान कराएं। तत्पश्चात रक्षा या वस्त्र चढ़ाएं, फिर चंदन, हल्दी, कुमकुम से तिलक करें और फिर अच्छा छिड़कें। दोस्तों, आपको साथ में सबकी पूजा करनी है तो यही विधि अपनाएं। फिर bholenath को धतूरे का फूल, फल, समी की पत्तियां, बेलपत्र फिर घी के दीपक और अगरबत्ती से आरती करें और प्रसाद का भोग लगाएं।
और भांग चढ़ाएं।
इसके बाद कथा पढ़ें। फिर महामृत्युंजय मंत्र का 108 मंत्र यानी एक माला का जाप करें, फिर हवन करें। इसके बाद भगवान से उद्यापन की इच्छा जाहिर करें कि हे प्रभु, मैंने पूरी श्रद्धा भाव से आपके सभी व्रत पूर्ण किए हैं और अब मैं इसका उद्यापन करना चाहता हूँ या चाहती हूँ, आप हम पर अपनी कृपा बनाए रखना। फिर आचमनी में जल लेकर आसन को तृप्त करें, नमन करें और आसन मोड़कर ही उठें। फिर अपने परिवार वालों को प्रसाद का वितरण करें। दोस्तों, उद्यापन वाले दिन शिव मंदिर में जाकर भी भगवान की पूजा करें। भगवान को भांग, धतूरा, समी की पत्तियां और बेलपत्र अवश्य चढ़ाएं। भगवान को पंचामृत अर्पण करें और जल में काला तिल डालकर भगवान को 11 लोटे जल चढ़ाएं। इसके बाद प्रभु से क्षमा याचना जरूर करें कि हे प्रभु, अगर आपकी पूजा या व्रत में मुझसे कोई त्रुटि हो गई हो तो कृपया मुझे क्षमा करना। इसके बाद किसी ज़रूरतमंद को वस्त्र इत्यादि का दान करें या अपने पंडित जी को अपनी इच्छा अनुसार दान दक्षिणा देकर उनका आशीर्वाद प्राप्त करें। दोस्तों, सोमवार के व्रत में पूजा तीसरे पहर में करने का विधान है, परंतु आपको दोनों समय पूजा करनी चाहिए। शाम की पूजा के बाद दान देकर प्रसाद ग्रहण करें व एक समय का भोजन करें। तो दोस्तों, इस तरह से सोमवार के व्रत का उद्यापन पूर्ण होता है। भगवान शिव सदैव आपके ऊपर आशीर्वाद बनाए रखें। आज के लिए इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और आगे के वीडियोज को देखने के लिए बेल आइकन को दबाएं। नमस्ते।